Namaskar Jai Hind Sat Sri Akal दोस्तों। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की इस वीडियो की जानकारी हो सकता है आपके लिए यूजफुल हो, क्योंकि अभी हाल ही में जब मैंने हमारे एक सब्सक्राइबर से बात की तो उनके साथ एक नैनो में एक इंसिडेंस हो गया था, तो उन्होंने मेरे साथ ये बातें शेयर करी। तो जब उनको मैंने जो चीज़ चेक करने के लिए बोला, उन्होंने इस चीज़ को चेक किया तो उनकी तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई थी। लेकिन मुझे लगा हो सकता है यार कुछ इस प्रकार की जो कमी है हो सकता है आपकी टाटा नैनो में भी आ सकती है, तो इस चीज़ को आपके साथ मुझे साझा कर देना चाहिए। तो देखिए हुआ क्या था कि उन्होंने अपने टाटा नैनो की सर्विस पाँच से छः दिन पहले कराई थी। तब उसके बाद जब पाँच से चार पाँच दिन बाद उन्होंने नोटिस किया तो ये देखा कि यार उनकी टाटा नैनो के पीछे से यानी कि धुआं जो है थोड़ा सा दे रही है उनकी गाड़ी, उन्होंने इस चीज़ को नोटिस किया था। तो यार अब आप कहेंगे यार अगर कोई गाड़ी हमारी धुआं दे रही है तो इसका जो मेन मकसद है, इसका मेन कारण जो है इंजन को लेकर के आता है, यानी कि आपकी गाड़ी में इंजन का काम हो रहा है। लेकिन आपको बता देना चाहता हूं कि टाटा नैनो ही एक ऐसी कार है जिसमें कि इंजन के अलावा भी अगर आपकी गाड़ी धुआं दे रही है तो बिल्कुल फिट होती है आपकी गाड़ी। ये बस एक छोटी छोटी सी हमारी ही एक लापरवाही की वजह से या फिर मिस्त्रियों की या मैकेनिक की लापरवाही की वजह से होता है। ये आपको उस टाइम पर ही देखने को मिल सकता है, या जब अभी आपने रिसेंटली अपनी टाटा नैनो की सर्विस को कराया है, या फिर अगर आपने कोई सेकंड हैंड टाटा नैनो को परचेज किया तो इस टाइम ये चीज देखने को मिल सकती है। तो इसलिए अगर उस टाइम पे आपने ये सोच लिया कि यार आपकी गाड़ी तो धुआं दे रही है, इसमें तो इंजन का काम है, मैं आगे चलकर इसको करा लूंगा, और आप ऐसे ही उसी कंडीशन में अपनी टाटा नैनो को चलाते चले गए तो हो सकता है कि आपकी गाड़ी में इंजन का काम उस वक्त तो नहीं था, लेकिन आगे चलकर आपकी गाड़ी में बहुत ही ज्यादा इंजन का मेजर काम निकल कर आ सकता है। तो प्लीज आज की इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। तो हाय फ्रेंड्स, मैं हूं मिंटू और आप इस वक्त अपने यूट्यूब चैनल mintoo roadster पर।
आपने भी अगर अपनी टाटा नैनो के अंदर इस चीज़ को नोटिस किया है कि आपको लगता है कि आपकी नैनो भी जो है धुआं दे रही है, तो अब आप ये चीज़ कैसे चेक करें कि यार आपकी टाटा नैनो का जो इंजन है वही वीक है या फिर इसका कोई दूसरी वजह हो सकती है। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले आपको अपनी टाटा नैनो का जो इंजन ऑयल का जो लेवल है इसको चेक करना होगा। लेकिन इस इंजन ऑयल लेवल को चेक करने का सबसे अच्छा तरीका यही होता है कि आप इसको बिल्कुल किसी समतल स्थान पर खड़ा कर दीजिए और हो सके तो पूरी रात भर के लिए खड़ा कर दीजिए। अगले दिन जब सुबह आप इस चीज़ को चेक करेंगे तो उस टाइम पर इंजन में जितना भी इंजन ऑयल लगा होगा वो सारा का सारा एक ही स्थान पर नीचे बैठ जाएगा। तो सही से आपका मेजरमेंट जो है आपका ऑयल का हो सकता है, क्योंकि देखिए अभी मेरे साथ भी यही हुआ है। जैसे ही पहला भाग मैंने इसका बनाया था तो उस वक्त मेरी टाटा नैनो स्टार्ट भी थी, एसी भी चालू था, तो मैं भी इस चीज़ को भी सही मेजर तो नहीं कर पाऊंगा, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा देता हूं कि आपको इसमें कौन से पॉइंट आपको चेक करने हैं। तो आप देख रहे होंगे इस गेज के अंदर आपको दो लाइन्स आपको दिखाई दे रही है कि नीचे वाली है कि ऊपर वाली। तो देखेंगे जो ऊपर की जो लाइन है इससे ऊपर इंजन ऑयल नहीं आपको दिखना चाहिए। इसमें क्यों दिखाई दे रहा है मेरी नैनो में इस वक्त, क्योंकि अभी ये गाड़ी मेरी चालू थी तो इस वक्त पूरी की पूरी रोड पे ही अगर मैं दिखाऊंगा तो इंजन ऑयल आपको दिखाई दे जाएगा। तो आपको इसी चीज़ को ही चेक करना है। आपने क्या करना है कि इस, इस गेज को बाहर निकालना है, उसको बिल्कुल पहले साफ़ करना है। साफ़ करने के बाद दोबारा से इसको अंदर डालना है। दोबारा जब अंदर डालेंगे बड़े ही आराम से आपने निकालना है। तो इसको जैसे ही देखेंगे अगर ये दूसरी लाइन से ऊपर अगर आपको इंजन ऑयल इसमें दिखाई देता है तो इस टाइम पर आपकी नैनो बिल्कुल धुआं छोड़ेगी। और इसकी जो वजह होती है वो ये होती है क्योंकि देखिए बहुत सारे मैकेनिक लोग को इतना पता ही नहीं होता है कि यार इस टाटा नैनो के अंदर जो है सिर्फ 2.2 लीटर ही इंजन ऑयल को डाला जाता है। वो क्या करते हैं कि आपसे 3 लीटर का जो बॉक्स मंगाते हैं वो पूरा का पूरा ही इसके अंदर डाल देते हैं। फिर इसके बाद इसमें इस प्रकार की समस्या आ जाती है, क्योंकि जिस गाड़ी के अंदर 2 लीटर 200 ग्राम ही इंजन ऑयल को डालना होता है, जब उसके अंदर 3 लीटर इंजन ऑयल चला जाता है तो जो इंजन ऑयल है पूरा उस भाग तक भी चला जाता है जिस भाग तक कि उसको नहीं जाना चाहिए। तो इसी वजह से ही आपकी नैनो जो है वो धुआं छोड़ना शुरू कर देती है। अब बता देते हैं कि वो कमियां जबकि सच में ही आपकी गाड़ी का इंजन वीक होता है तब उस टाइम पर आपकी गाड़ी में क्या क्या चीज़ें आती है। तो उस टाइम पर जब आप अपनी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो पीछे से धुआं आपको दिखाई देता है। जैसे आप एक्सीलेटर को ज़्यादा प्रेस करते हैं तो धुआं आपको ज़्यादा निकलता हुआ दिखाई देता है। तो उस टाइम पर गाड़ी का पिकअप भी काफ़ी हद तक ड्रॉप हो जाता है, आपको चलाने में पावर का एहसास भी नहीं होता है। और उस टाइम पर जब आप अपनी स्पार्क प्लग को निकालेंगे तो आप पाएंगे कि इसके ऊपर भी आपको ऑयल यानी कि फ्यूल नहीं इंजन ऑयल आपको लगा हुआ दिखाई दे सकता है। तो इस टाइम पर इंजन का काम निकलता है। और इसके साथ ही साथ ये जो आप गेज देख रहे हैं, इस गेज में भी जो इंजन ऑयल का जो लेवल अगर आपका बार बार कम होता है, यानी कि 2 से नीचे चला जाता है, फिर आप टॉपअप करते हैं फिर नीचे चला जाता है, तो उस कंडीशन में भी आपका इंजन का जो काम है वो मांगा जाता है। इसलिए जब भी कभी आप अपनी टाटा नैनो के इंजन ऑयल को अगर आप टॉपअप भी करते हैं तो इस चीज़ का ख्याल रखिए, क्योंकि अगर आपने इंजन ऑयल टॉपअप ज़्यादा कर दिया है तो भी आपकी नैनो धुआं दे सकती है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो आपके लिए लाभकारी रहेगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान, जय महाकाल।